तो अभी महाप्रभु नवद्वीप में नीलाचल में विराजमान है। रघुनाथ दास गोस्वामी आए हैं, राजघराना के पुत्र हैं, अरब खरब रुपया के मालिक हैं, पिता ताऊ के एक ही मात्र संतान रघुनाथ दास, राजैश्वर्य कुबेर सम ऐश्वर्य अप्सरा सम भार्या, तृणवत परित्याग करके संसार सुख समृद्धि को विष्ठावत परित्याग करके तीव्र उत्कंठा लेकर आए हैं महाप्रभु के चरण सान्निध्य में। वैराग्य से कहते हैं तब ना, तब ना मिलेंगे, तब ना मिलेंगे। कुछ है नहीं, चाल नहीं, चूल्हा नहीं, खाने का नहीं, वैरागी होकर के vrindavan में आ गया, ऐसा थोड़ी होता है। हैं, देखेंगे ना कितना तुम त्याग वृत्ति तुम्हारे अंदर कितना है, परीक्षा होगी ना, वहाँ बैठो ना, है ना, ऐसा नहीं। इसको कहते हैं वैराग्य। दृश्यमान जागतिक वस्तु पदार्थ के प्रति अनासक्ति, इसको कहते हैं वैराग। वैराग माने वस्तु त्याग को वैराग नहीं कहते हैं। वैराग माने अनासक्ति, अनासक्ति माने देह दैहिक वस्तु पदार्थ, माने भगवान छोड़ करके और दृश्यमान वस्तु पदार्थ के प्रति जो अनासक्ति, इसको कहते हैं वैराग। ये घर में बैठ करके हो सकता है, ये नहीं जंगल जाना जरूरी है। घर में रह करके भी आपके भीतर ऐसे निष्प्रियता, निर्लिप्तता है, प्रभु के चरण में ऐसे तीव्र अनुराग है, तो आप हैं वैरागी। और जंगल में जाकर के भी अगर मन में स्पृहा है, कभी-कभी जंगल में जाकर के भी उधर तो नहीं स्पृहा बदल जाती है। एक आश्रम करेंगे, एक मंदिर करेंगे, मंदिर बनाएंगे, हम प्रचार करेंगे, ये करेंगे, ये सब स्पृहा है। वहाँ भी गाड़ी अटक जाती है, है ना। तो रघुनाथ दास गोस्वामी तीव्र वैराग लेकर आए हैं। पिता ने देखते हैं राजघराने के पुत्र, आहा हा, वैराग लेके गए हैं महाप्रभु के चरण सान्निध्य में, हमारा तो अथा पैसा और बेटा वैरागी होकर के भिक्षा मांगेंगे, ये तो सहन किया नहीं जाएगा, ये बड़ा कष्ट की बात है। तो दो नौकर भेज दिए हैं और 200 रुपया महीना में जाओ रघुनाथ का सेवा करो, वो भिक्षा ना करे, बस भजन करे, बस जो भी वस्तु है तुम लोग सेवा करना, जो चाहिए देना, भजन करते रहे, लेकिन भिक्षा ना करें। झोली लेकर के भिक्षा करेंगे, ये, ये सहन करना बड़ा कठिन बात है। 200 रुपया तत्कालीन 200 रुपया माने वर्तमान बहुत पैसा।
तो रघुनाथ दास गोस्वामी देखते हैं भाई ये पैसा तो विषयी पैसा, क्या करेंगे, ये तो हमारे कोई काम में आने वाला है ही नहीं। पहले तो महाप्रभु के निमंत्रण करते थे, साधु भंडारा करते थे, फिर देखते हैं ये हमारे क्या काम में आएगा, दूसरे का पैसा से हम भंडारा करते हैं, इसमें हमारा क्या लाभ है। और महाप्रभु इस पर प्रसन्न भी नहीं होंगे, क्योंकि विषय अन्न है राजस्व निमंत्रण, दाता भोक्ता उभय मलिन है मन। विषय मन अन्न खाइले मलिन है मन, मलिन मने नहे कृष्ण शरण। अन्न दोष, विषय का अन्न जो विषयी लोग भोग वृत्ति लेकर के जो सिर्फ पैसा कमाते हैं, नाना प्रकार असत उपाय अवलंबन करके, वो पैसा ठीक नहीं है, दूषित पैसा। वो पैसा से जो भी सेवा कार्य आप ग्रहण करते हैं तो वो मंगलप्रद होता नहीं है। तो बंद कर दिया, सेवक को भी भेज दिया, पैसा भी भेज दिया, पिताजी को कह देना पैसा ना भेजे, हम और ऐसा ग्रहण नहीं करेंगे। महाप्रभु देखे अच्छा किया है तुमने बंद कर दिया, हम भी कहने वाले थे लेकिन तुम दुखी हो जाओगे इसके लिए हमने कुछ कहा नहीं। रघुनाथ अच्छा किए हो। विषय अन्य है राजस्व निमंत्रण, दाता भोक्ता उभय मलिन है मन। फिर रघुनाथ दास गोस्वामी धीरे धीरे, महाप्रभु तो पहले अपना प्रसाद भेजते थे गोविंद के द्वारा, खाएंगे ना, राजघराने के लड़का है, रघुनाथ को लेना बंद कर दिया। क्या करते हैं ना, मंदिर में जब सब भक्त लोग लौटते हैं उस समय दरवाजे के सिंह द्वार में ठहरे रहते हैं, जो भी दो चार पैसा कुछ दे जाते हैं उसी से अपना गुजारा करते हैं। फिर महाप्रभु खबर लेते हैं स्वरूप दामोदर से, जो रघुनाथ क्या करते हैं, बोलते हैं तो सब बाहर के अन्न छोड़ दिया और प्रसाद भी नहीं लेते हैं, वहाँ भिक्षावृत्ति करके अपना गुजारा करते हैं, अच्छा है बढ़िया है। दो चार दिन पीछे देखते हैं ये ठहरे रहना दर्जा के पास कौन देगा दो पैसा, कौन नहीं देगा, पसंद नहीं है यादास गोस्वामी का, ये अच्छा नहीं है। तो छत्र में मांग के खाते हैं, छत्र है ना, कोई कोई पैसा वाला छत्र दान छत्र खोलते हैं, वहाँ जाके खा लेते हैं इस तरह से। फिर महाप्रभु पूछते हैं रघुनाथ क्या करते हैं, बोलते हैं आप सिंहद्वार में ठहरा नहीं रहते हैं, वो तो छत्र में मांग के खाते हैं। बोलते हैं बढ़िया हुआ छत्रद्वार, वहाँ पर सिंहद्वार में ठहरे रहना वेश्यावृत्ति जैसे, ये आएगा ये नहीं दिया तो वो आ रहा, वो देंगे हमको पैसा, वो आ रहा है। तो सुन करके रघुनाथ दास गोस्वामी मन में प्रश्न हुए, प्रभु नहीं चाहते हैं ऐसे, ठीक है अच्छा ही हुआ है। उसके बाद देखते हैं छत्र का अन्न ये भी ठीक नहीं है, ये परापेक्षा है। तो जो आनंद बाजार गए हैं, आनंद बाजार गए हैं ना, आनंद बाजार में बहुत भोग लगता है ना, और उतना बिकता नहीं है, तो क्या करते, फेंक देते हैं एक जगह। वहाँ जितना गाय है, आवारा गाय है, वो खा करके चले जाते हैं, बाकी जो रह जाता है सड़ जाता है। रघुनाथ दास गोस्वामी वो अन्न को लेकर के ज़्यादा पानी में धो करके, धोते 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 सड़ा गला सब गीला होके सब निकल जाता है। पानी फेंक फेंक करके, फेंक फेंक करके चार पांच बार धो करके भीतर में जो थोड़ा सार निकलता है वो निचोड़ करके थोड़ा सा मिट्टी के बर्तन में ले करके थोड़ा सा नीमक दे करके पाते हैं। देखो वैराग किसे कहते हैं, राजघराना के पुत्र क्या वैरागी, हम लोग भी वैरागी। हाँ, कहने में शर्म आता है। समय बदल गया है, समय का बहुत परिवर्तन आ गया है, क्या किया जाए। ऐसे कृष्ण प्राप्ति ऐसे कोई खेल तमाशा है? ये कहते हैं क्या, तो साधन नहीं करने से कैसे होगा? ये करना पड़ेगा ना। कितना बैरागी हो तुम, अच्छा खाना, अच्छा पहनना। अब स्वरूप दामोदर उनके पास रघुनाथ को शिक्षा प्राप्ति के लिए उनके हवाले कर दिए हैं। जो स्वरूप दामोदर जैसे शिक्षा प्रदान करते हैं, इनके अनुगत होकर के तुम साधन भजन शिक्षा करो। तो स्वरूप दामोदर देखते हैं, खबर लेते हैं क्या करता है रघुनाथ, फिर खबर लेते हैं। अब वो छत्र भी छोड़ दिए, छत्र छोड़ दिए हैं। क्या करते हैं, नहीं ऐसे सड़ा गला अन्न है वो ज़्यादा पानी दे करके उसको धो धो करके धो धो करके जो सड़ा गला निकल जाता है, बीच में थोड़ा सा सार रहता है कुछ ना कुछ, उसको निचोड़ करके फिर थोड़ा सा नीमक दे करके बस उसी को ही पाते हैं। स्वरूप दामोदर देखकर बड़ी प्रसन्न हुए हैं। महाप्रभु स्वरूप दामोदर को पूछते हैं, स्वरूप दामोदर को, रघुनाथ क्या करता है? बोलता है प्रभु तो उसका अद्भुत वैराग्य, वो ऐसे इस स्थिति में वो जहाँ जो गाय है, आवारा गाय जो वो खाते नहीं है अन्न, अन्न जो है, ऐसे अन्न को संग्रह करके ज़्यादा पानी देकर धो करके निचोड़ करके उसका एक ग्रास लेकर के नमक से थोड़ा सा अपने गुजारा करते हैं ऐसे, है ना। आप कहे तो जो साधन का क्या आवश्यकता है, वो वस्तु देंगे तुम्हारा पात्रता तो देखेंगे।
कितना पात्रता है तुम में, हमको कुछ मिला नहीं, हमको कुछ मिला नहीं, हमको कुछ दिया नहीं, हमको कुछ मिला नहीं, मिला नहीं करके रोते हैं। लेकिन भक्त ऐसा नहीं, भक्त रोते हैं हमने कुछ दिया नहीं, हमने कुछ दिया नहीं, हमको कुछ मिला नहीं बोल के रोते नहीं है। जो भगवत भक्त हैं वो रोते हैं हम कुछ दिया नहीं, माने हमारा मन में काम है, क्रोध है, लोभ है, लालसा है, हमने तो कुछ समर्पण कर नहीं पाया, हमने अभी तक कुछ नहीं दे पाया। भक्त इसलिए रोते हैं, बहुत कमियां हैं हम में, हम में बहुत कमियां हैं, अपने कमियां देख के रोते हैं। मिलेंगे वो पात्रता कहाँ हम में, हाँ, पात्रता ही है नहीं। आप बोलेंगे साधन का हाँ, कितना प्रयोजनीयता है ये देखते हैं ना प्रभु, देखेंगे। हाँ। तो महाप्रभु पूछे हैं स्वरूप दामोदर को, रघुनाथ क्या करते हैं? तो स्वरूप दामोदर कहते हैं प्रभु वो तो अद्भुत वैराग, वो तो इस तरह से किसी से मांगते नहीं, बस ऐसे ही सड़ा गला अन्न है वो धो धा करके उससे से एक मुष्टि लेकर के वो अपना गुजारा करते हैं, किसी से मांगते नहीं है। महाप्रभु बहुत प्रसन्न हुए, है ना, महाप्रभु बहुत प्रसन्न हुए। यहाँ वैराग्य जो है ये प्रसन्नता, यहाँ कृपा तो वही है जो वैरागी हो जाए, ठीक ठीक निष्प्रिय निर्लिप्त हृदय हो जाए। गुरु ऐसे चेष्टा करते हैं, गुरु की इच्छा ऐसी रहती है कि ये सही सही वैरागी हो जाए। एक दिन हम कहते हैं, एक दिन क्या हुआ हमारे आश्रम में, हम जब आपसे 45 साल पहले गुरु जी के पास आए, उस समय हमारे नियम था आश्रम में एक भी रोटी नहीं देते थे, खाने के लिए कोई व्यवस्था तुम्हारे लिए है नहीं, भिक्षा करके खाओ, भूखे रहो, पेड़ के पत्ता खाओ, तुम्हारा मामला। सोने के लिए कोई जगह नहीं आश्रम में, कहाँ सोओगे ये तुम्हारी मामला। सेवा तो पूरा करना पड़ेगा, वहाँ कमी नहीं, वहाँ तो परिश्रम करना पड़ेगा। खाने के लिए एक रोटी नहीं, भूखे मरो चाहे खबर भी नहीं लेंगे, ऐसे नियम था। ओ हम तो हम क्या करते थे, गुरु जी के सेवा करके चले जाते थे गिरिराज परिक्रमा, गिरिराज परिक्रमा करके आते थे दोपहर के समय।
तो उस समय तो सब्जी मिलता नहीं था, घर छोड़ के आए हैं भाई, उतना वैराग वैरागी तो है नहीं, तो एकदम सूखी रोटी कैसे खाए। एक दिन आए हैं मन आश्रम में आके एकदम सूखी रोटी ना, और धूप में हवा में सूख के लकड़ी हो गई सब रोटी। थैला है ना, डिब्बा भी नहीं था, डिब्बा भी बने तो थैला कड़क हो गया। तो हमने पूछा भैया थोड़ा सब्जी है? तो एक फटकार मार दिया, बोलता है बैरागी हो गया, सब्जी से रोटी खाता है, बैरागी हो गया, देखो सब्जी से रोटी खाता है, <laughs> सब्जी चाहिए, मिर्च चाहिए, भाई ऐसे बोल दिया। और गुरुजी के जो कक्ष है ना, वो छोटा सा भीतर एकदम इस छोटा सा छः फुट बाई चार फुट इतना, उसमें गुरुजी रहते थे। तो गुरुजी सुन रहे हैं, सुन करके ऐसा करे सगत उक्ति, थोड़ा सा सब्जी नहीं है, लड़का कैसे खाएगा, आ हा हा। हम सुन रहे हैं, हम दरवाजे के पास खड़े हैं, हम कुछ कह नहीं रहे हैं, लेकिन ये सगत उक्ति और गुरुजी का ये एक कष्ट हम सुन रहे हैं, लेकिन गुरुजी ये शब्द नहीं कह रहे हैं जो सेवक हैं क्यों सब्जी नहीं रखा, कल से थोड़ा सब्जी रखना इनके लिए, क्यों सब्जी रखा नहीं, ये शब्द नहीं कह रहे हैं। लेकिन कष्ट जो अनुभव कर रहे हैं ये तो हम सुन रहे हैं बार बार बीच बीच में ही, थोड़ा सा सब्जी नहीं है, कैसे खाएगा बच्चा। तो हमने वहाँ ठहरे होकर चिंता कर रहे हैं, जो गुरुजी <laughs> सगत उक्ति, ये कष्ट कष्टदायक जो सगत उक्ति, ऐसा तो हम सुन रहे हैं, लेकिन ये क्यों नहीं कह रहे हैं जो सेवक को एक बार कह दे कि सब्जी रख देना। फिर हमारे मन में ही उत्तर आ गया जी गुरुजी चाहते हैं कि ऐसे बैरागी होना चाहिए, बैरागी होने के लिए ऐसे ही निर्लिप्त निष्प्रिय होनी चाहिए, तब ना बैरागी। लेकिन बाबा चाहते हैं कि हम बैरागी बने, लेकिन मन में तो थोड़ा सा कष्ट होता है कि देखो कुछ नहीं खाने का, कुछ नहीं ऐसे, तो ये है ना। तो इस तरह से जान करके भी कभी ऐसे शब्द नहीं कहे हैं कि रघुनाथ इतना राजघराने के पुत्र हो भाई, उनको थोड़ा सा गोविंदो, उनके लिए थोड़ा व्यवस्था करो, ऐसा नहीं।
है ना, ये शिक्षा के विषय है ना, वो प्रेम कहाँ से होगी, कहाँ वो मानसिकता अभी भी लालायित है। जिह्वा स्पर्श जी, जिह्वा लालस जी इति उति धाय, शिष्णुदर परायण कृष्ण नहीं पाए। खैर हम ये स्थान पर बैठ करके कहते हैं ये गुण तो हम में है नहीं, लेकिन ये स्थान जो है, जो यहाँ बैठ के हम ये शब्द बोल रहे हैं, ये हमको बोलना पड़ेगा, सत्य को बोलना पड़ेगा। हम में है इसका मतलब ये नहीं कि हम झूठ बोलेंगे, हम झूठ नहीं बोलेंगे। ये ये आसन जैसा है, ये आसन में हमको बोलना पड़ेगा सत्य को। हम पालन नहीं करते इसका मतलब ये नहीं कि आप झूठ बोलेंगे, ना ना ना, ऐसा नहीं। अपना पक्ष के लिए ऐसा नहीं होना चाहिए ना। महाप्रभु बहुत प्रसन्न हुए हैं। प्रसन्न होकर के एक दिन रघुनाथ दोपहर के समय वही ला करके थोड़ा सा पा रहे हैं और महाप्रभु पीछे से आकर के वहीं से एक मुष्टि लेकर के मुंह में डाल दिया। वही वही महाप्रसाद के, वही जो सड़ा गला महाप्रसाद के। और रघुनाथ देखते हैं जो अरे कौन आके हमारे बर्तन से हमारे इसमें से ले रहे हैं, कौन गोरा सुंदर दिव्य हाथ, अरे कौन है, इस समय तो कोई यहाँ आते नहीं है, ये कौन है? पीछे मुड़ के देखते हैं स्वयं महाप्रभु। आप प्रभु ये आपके लायक नहीं प्रभु, प्रभु ये आपके लायक नहीं प्रभु। फिर महाप्रभु जोर करके हाथ हटा के दूसरा गिलास लिए हैं, लेकर के मुंह में दिए हैं दोबारा, तीबारा, तीसरा बार जब लेने गए हैं रघुनाथ हाथ पकड़ लिए, प्रभु आप ना, प्रभु ये आपके लायक नहीं है प्रभु। बोलता है नहीं रघुनाथ, हम तो रोज रोज बहुत कुछ प्रसाद खाते हैं, लेकिन आज जो हमने प्रसाद पाया ना, ऐसे अमृत वस्तु हमने तो कभी पाया नहीं है। और तुम बहुत चालाक हो, तुम हमको देते नहीं हो और खुद ऐसे अमृत वस्तु खाते हो और हमको देते नहीं, ये कोई अच्छी बात है? तो क्या करें, हमको लेना पड़ेगा। प्रेरणा दे रहे हैं, देखो ऐसे है ना, ऐसे है। तो ये मार्ग ऐसे है ना, भक्ति मार्ग। महाप्रभु ये शिक्षा देने के लिए महाप्रभु के जितना पार्षद थे सब राजघराना के हैं। सनातन गोस्वामी थे, सनातन गोस्वामी थे राजघराना के राजमंत्री हुसैन शाह, तत्कालीन बांग्ला बिहार उड़ीसा के महान अधिपति था हुसैन शाह। उस समय मुसलमान राज था और खंड राज्य था, एक राज्य जहाँ जहाँ जितना दखल करते थे वही उसके एरिया है। भारत के मानचित्र ऐसा नहीं था। तो बांग्ला बिहार उड़ीसा वो एरिया हुसैन शाह वहाँ के अधिपति था, वहाँ के प्रधानमंत्री था सनातन गोस्वामी। और उनका भाई जागीर था रूप गोस्वामी। सनातन गोस्वामी का नाम था अमर बंदोपाध्याय और रूप गोस्वामी का नाम था संतोष बंदोपाध्याय। राजघराना की है ना। और उनके वैराग देखो तो चैतन्य चरितामृत वर्णन करते हैं, कबू हासे कबू कांदे, कबू कांदे कबू हासे, कबू प्रेमानंदे भासे, कबू भिक्षा कबू उपवास, ছেঁড়া কাঁথা ন্যাড়া মাথা মুখে কৃষ্ণ গুণগাথা, পরিধানে সেরা বহির্বাস, কবু ভিক্ষা কবু উপবাস, কবু বা বনের শাক অলবনে করিপাক, মুখে দেন দুই এক গ্রাস। হ্যাঁ, এক এক বৃক্ষতলে এক এক রাত্রি বাস, कभी चानाचर्बन कभी उपवास। एक एक वृक्ष के नीचे उसमें जंगल, vrindavan जमुना किनारे से लेकर मथुरा तक घना जंगल था उस समय, बड़े बड़े जंतु जानवर रहता था। उस समय एक एक वृक्ष तले एक एक रात, एक रात दूसरा पेड़ के नीचे नहीं, एक एक वृक्ष के पेड़ के नीचे नहीं, दूसरा पेड़, एक एक वृक्ष तले एक एक रात्रि वास, कभी चानाचर्बन चाना, कभी उपवास, कभी भिक्षा कभी उपवास। छेड़ा काथा माने कंथा है जो कपड़ा जो है ना, टूटा फूटा कपड़ा, फटा पुराना कपड़ा इकट्ठा करके सिलाई करके ना उसको कहते हैं गुदरी, ऐसे व्यवहार करते थे। छेड़ा काथा नेरा माथा मुख कृष्ण गुण गाथा, परिधाने छेड़ा बहिर्बास, फटा पुराना कपड़ा। কবু বা বনের শাক অলবনে করি পাক, মুখে দেন দুই এক গ্রাস। बনের जंगल के शाक पत्ता, ऐसे ऐसे शाक पत्ता अभी भी है बहुत, जो भी उसमें फूड वैल्यू बहुत है, उसमें खाने में ऐसा नहीं नुकसान नहीं करेगा। देखो ना, गाय भैंस आदि घास खा के रहता है ना, ऐसा नहीं। तो वो घास पत्ता थोड़ा उबाल करके अलबने, नमक नहीं, कहीं टूटा फूटा मिट्टी का चपटा पड़ा रहता था, उसमें थोड़ा जमुना के पानी दे करके और वो पत्ता उत्ता उबल करके उसको खा लेते थे। और तुम बोलते हो साधन का क्या जरूरत है, जब कृपा से ही होती है, साधन का ही आवश्यकता है। साधन बिना साध्य, ये कष्ट देखते हैं ना तुम, वो वस्तु प्राप्ति के लिए तुम्हारे हृदय कितना प्रिपरेशन कितना है देखेंगे नहीं। इधर विषय वासना भरपूर है, हृदय भीतर में कामना वासना स्नेह ममता भरपूर है, और उधर कहते हैं हमको कृष्ण प्रेम चाहिए, है ना। ऐसा थोड़ी होता है।
यह है हमारे आचार्यों ने इस तरह से, हमारे रघुनाथ दास गोस्वामी जब महाप्रभु अंतर्धान के बाद राधा कुंड के किनारे में जा करके, राधा कुंड तो इस समय ऐसा नहीं था, उस समय तो जंगल था। महाप्रभु ने जब आविष्कार किए हैं उसके बाद जा करके जीव गोस्वामी पाद उसको बनाए हैं। तो वहाँ रघुनाथ दास गोस्वामी वहाँ पेड़ के नीचे रहते थे और एक दोना माठा पी करके, एक दोना माठा पी करके भजन किए हैं, है ना। तो तुम बोलते साधन का क्या आवश्यकता है, तब ना जाके इधर साधन, साधक का तीव्र साधन चेष्टा अनाशक्ति और उधर करुणा शक्ति जो द्रवीभूत होकर के उतर आती है। साधक साधन चेष्टा और करुणा दोनों का एक मिलन होता है एक बिंदु पर। साधन रुक गई और उधर कृपा भी रुक गई। हम हम अगर ऐसे सोचते हैं कि भाई साधन के द्वारा तो मिलता नहीं है, तो खाओ पियो, उनकी कृपा बिना तो प्रेम तो प्राप्ति नहीं होती है, तो क्या साधन करेंगे, चलो। तो साधन रुक गई, कृपा भी रुक गई। ये तीव्र साधन चेष्टा वो करुणा शक्ति द्रवीभूत होकर के उतर आती है, आकर के एक बिंदु में आकर के मिलते हैं। ऐसे है, जितना तीव्र साधन चेष्टा उतना तीव्र करुणा शक्ति उतर आती है, उतना जल्दी। तो यह है महाप्रभु की कृपा, दिखाते हैं, शिक्षा देते हैं। देखो कृष्ण भक्ति प्राप्ति के लिए कैसे हृदय होनी चाहिए, कितना निष्प्रिय निर्लिप्त उदासीन होनी चाहिए, ये दिखा रहे हैं। इसमें तो कुछ हमको शिक्षा प्राप्ति होनी चाहिए ना। ऐसे होती है जैसे छोटा बच्चा चलना आता नहीं है तो मैया हाथ पकड़ते हैं, हाथ पकड़ के ले जाते हैं, है ना। लेकिन चलना पड़ेगा, बच्चा का अपना कदम से ही चलना पड़ेगा। साधन चेष्टा ऐसे ही ठाकुर जी कृपा करते ये गिर ना जाए, लेकिन कोशिश करना ही पड़ेगा, है ना। आप कह रहे हैं ठीक है, जो हमारी इच्छा है, तीव्र इच्छा है, हमारे विश्वास है राधा रानी कृपा करेंगे, हम पतित है, वो पतित पावनी है, अवश्य हम पर कृपा करेंगे। कृपा कैसे होती है? कृपा तो इस तरह से होती है, तुमको साधन करने का शक्ति देते हैं, प्रेरणा देते हैं, लेकिन तुमको बिना साधन बिना कष्ट वो ऐसे चलना मुश्किल है। वो वो कृपा क्या है? वो जो साधन करने का तुम्हारे भीतर जो प्रेरणा, वो कष्ट सहन करने का जो शक्ति, ये है उनकी कृपा।
ऐसे ऐसे नहीं है। जब ऐसे साधन चेष्टा तीव्र होगी, है, ऐसे ही कष्ट सहन करने का इच्छा शक्ति भी होगी, तो समझना आप कृपा हो रही है, है ना। हम मुंह में कहते हैं जो उनके कृपा से सब होगी, और शरणागत वत्सल, हम शरणागत हैं, हमको अवश्य कृपा करेंगे, ऐसे भावना लेकर के हम सो रहे हैं, तो सोते रहो। कृपा तो तभी होगी ना जब तुम्हारे तीव्र उत्कंठा, व्याकुलता, इच्छा, तीव्रता, अच्छा लागे ना लागे, हम बैठे हैं साधन कर रहे हैं, मन में एक कष्ट हो रहा है, मन नहीं लग रहा है, गर्मी लग रही है, क्या करूं, उठ के अभी चले जाऊं कहीं, लेकिन बैठे आसन में, तो भगवान तो देखते हैं, अरे ये देखो इतना कष्ट स्वीकार करके भी आसन में बैठा है, इसका मन नहीं लगता है, ये माया तो हमारी माया है, ये तो कैसे पार लगाएगा। तो भगवान उस समय करुणा करके उसके भीतर को इससे परिशुद्ध करके फिर धीरे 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 उनके भीतर भक्ति देवी कृपा करके उनके भीतर ये प्रेरणा शक्ति देते हैं, आगे चलने का शक्ति देते हैं, है ना। साधन तो करना पड़ेगा।